हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा ये वीडियो है वो उस पे है कि यार मतलब फोटोग्राफी सीख लेते हैं, बिजनेस भी कर ही लेंगे, पर प्रॉब्लम ये है कि क्लाइंट हमको कॉल कब करेगा, ये जो मेरा फ़ोन है वो कब बजेगा, कब हमें इंक्वायरी आएगी, जब आपका नाम होगा, जब आपका मार्केट में नाम होगा ना, ये फ़ोन रुकेगा नहीं, कॉल पे कॉल आते जाएंगे। ये तो हर photographer क्या हर बिजनेसमैन का सपना होता है। तो अगर आपको चाहिए कि आपको बहुत सारी Enquiries आए, कॉल्स आए, आपकी बुकिंग्स हो जाए, ठीक है, तो उसके लिए आपको करनी पड़ती है मार्केटिंग। मतलब ये जो मार्केट है जहाँ पे बहुत सारे कपल्स है, जो बहुत सारी फ़ोटोशूट करने के लिए Enquiries है, आपको उन तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। और कैसे पहुँचोगे? एक होता है कि फूफा जी के बेटे की शादी है तो फूफा जी ने कॉल कर दिया, तो वो फूफा जी के बेटे की शादी कब आएगी उसके लिए तो आपको राह देखना पड़ेगा। तो ये जो माउथ पब्लिसिटी से जो आपको काम आता है वो तो आना ही आना है, पर अगर आपको बहुत अच्छा आगे बढ़ना है, बहुत ही ग्रोथ देखना है, पैसा ज़्यादा कमाना है, मतलब, मतलब और ज़्यादा काम करना है, मतलब किसे नहीं करना, पैसा किसी और नहीं कमाना, बताओ, सबको कमाना होता है, तो इसीलिए आपको करनी चाहिए ONLINE Marketing। तो माउथ पब्लिसिटी से जो काम आता है, आपको कहीं पे कोई शादी में देख लिया और आपको काम दे दिया, उसको बोलता है कि आप लोगों ने ऑफलाइन मार्केटिंग की है, कोई एग्जीबिशंस में कोई आपको मिल गया या कहीं ना कहीं कोई हलते चलते कोई ना कोई मिल गया, उसको बोलते हैं ऑफलाइन मार्केटिंग। पर ये जो ONLINE Marketing है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ONLINE Marketing सिर्फ photographers के लिए मैं आज समझाने वाली हूँ खास। तो अगर आप एक photographer हो जिसको ONLINE Marketing करनी है, ONLINE Marketing से जो है Enquiries चाहिए, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा। मेरे इतने साल का जो एक्सपीरियंस है, मतलब लोग 6-7 साल से ONLINE Marketing कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हमने लोग ने बिजनेस में बहुत अच्छा खासा ग्रोथ भी उसी के वजह से देखा है। So let me explain you tip to toe कि इसमें आप कैसा कर सकते हो। अगर आप ये सारी चीज़ें डिटेल में समझना चाहते हो तो ये वीडियो में तो है ही, पर पूरा का पूरा फोटोग्राफी डिटेल में सीखना चाहते हो तो फिर आपको हमारा एक कोर्स है वो आप ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको हमारे डे टू डे अपडेट्स चाहिए तो आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हो। Instagram का लिंक मैंने यहाँ पे डाल दिया है। Let's begin with the video. आज के इस दौर में हम पूरा टाइम अपने फ़ोन के साथ तो होता ही है, मतलब अगर हम कहीं पे गुम जाए वो चलता है, पर फ़ोन कहीं पे गुम नहीं जाना चाहिए, राइट? क्यों? क्योंकि ये जो फ़ोन है ना, इसमें सब कुछ है। अगर आप इसमें सारे ऐप्स डिलीट कर दोगे तो ये फ़ोन कोई काम का नहीं है, सिर्फ फ़ोन कर पाओगे और तो कुछ काम का है ही नहीं। तो ऐप्स बहुत ही ज़रूरी है। अभी ऐप्स में Instagram आ गया, YouTube आ गया, स्पॉटिफाई, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, शॉपिफाई, ये बहुत सारे जो है प्लेटफॉर्म्स है, राइट? प्लेटफॉर्म्स बोल दो, ऐप्स बोल दो, जो बहुत ही फेमस फेमस ऐप्स हैं, वो सारी चीज़ें आप अपने फ़ोन में कॉन्स्टेंटली यूज़ करते हो। कहते हैं कि एवरेज इंसान 1-2 घंटा तो आराम से Instagram पे बैठ लेता है पूरा दिन में से। सो, कहने का ये है कि आपको एज अ photographer अगर बहुत ही जल्द जो यूथ है, जो आपके वेडिंग के कपल्स, जो यूथ कपल्स है, अगर आपको उनके पास पहुंचना है तो आपको ये जो सारे ऐप्स है जहाँ पे वो अपना सबसे ज़्यादा टाइम डालते हैं वहाँ पे एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। एक्टिवली आप वहाँ पे जब काम करोगे तो उनकी नज़र में आप पड़ोगे और जैसे ही उनकी नज़र में आप पड़ोगे, उनको आपका काम ऑफकोर्स अच्छा लगेगा तो वो आपको कॉल करेंगे। ये एक सिंपल सी लॉजिक है। जब मैं नई नई आई थी तो मुझसे भी ऐसी गलती हो गई थी कि मतलब मुझे हर जगह पे फेमस होना था। मैंने सोचा ONLINE Marketing करनी है तो हर जगह पे आ जाता है। मतलब मैं Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, फिर बहुत सारी जगह यार, अमेजॉन प्राइम, अमेजॉन शॉपिंग, शॉपिफाई, हर जगह पे मैं आना चाहती थी और मैं आ भी गई थी। बट इसका कोई मतलब ही नहीं था। पता है क्यों? क्योंकि हर प्लेटफॉर्म हर प्रोफेशन के लिए नहीं बना होता है। अभी मैं आपको समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपको नौकरी चाहिए तो आप क्या करोगे? नौकरी डॉट कॉम करोगे। अगर आपको किसी के साथ शादी करनी है क्या करोगे? शादी डॉट कॉम करोगे। अभी आप शादी डॉट कॉम पे ऐसा पोर्टफोलियो तो नहीं बनाओगे कि मुझे लिंक्डइन, मतलब लिंक्डइन वाला पोर्टफोलियो शादी डॉट कॉम पे तो नहीं बनाओगे ना कि भाई मुझे नौकरी दे दो, वहाँ पे तो लड़की ढूंढनी है, ठीक है। तो वहाँ पे आप नौकरी का तो अप्लाई नहीं कर सकते, ये दो अलग चीज़ हो गई, राइट। अगर नौकरी चाहिए तो आप नौकरी डॉट कॉम पे जाइए, लिंक्डइन पे जाइए। अगर आपको लड़की ढूंढनी है तो शादी डॉट कॉम पे जाइए, ये दो अलग चीज़ें हैं। ऐसे ही हर प्रोफेशन के लिए एक अलग चीज़ होती है। जैसे कि अगर आप गाने बनाते हो, म्यूज़िक बनाते हो, आप YouTube पे आ सकते हो क्योंकि YouTube पे बहुत सारे म्यूज़िक वीडियोस होते हैं। आप अमेजॉन प्राइम म्यूज़िक पे आ सकते हो, जो स्पॉटिफाई है उस पे आ सकते हो, है ना, गाना डॉट कॉम पे आ सकते हो। यहाँ पे ये सारी जगहों पे गाने बिकते हैं, गानों की बात हो रही है। तो अगर आप एक म्यूजिशियन हो तो आपको ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं बहुत काम में आएंगे। पर अगर आप एक photographer हो तो ये सारे प्लेटफॉर्म, जैसे एक photographer स्पॉटिफाई पे क्या करेगा, हम कहाँ पे गाने बना रहे हैं, हम तो फोटोज खींच रहे हैं, राइट। तो हमें ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे आना चाहिए जहाँ पे आपका जो वर्क है वो आप दिखा सकते हो। जैसे कि अगर मैं बात करूँ Facebook की, तो Facebook पे वीडियोस चलते हैं, फोटोज चलते हैं, तो ऑफ कोर्स आप Facebook को फोटोग्राफी के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ Instagram की, 110% फोटोग्राफी के लिए आप यूज़ कर सकते हो क्योंकि Instagram पे तो फोटोज चलते हैं। अगर मैं बात करूँ YouTube की, YouTube पे फोटोज़ नहीं चलते, YouTube पे वीडियोस चलते हैं, जैसे ये चल रहा है। सो, मेरा कहने का ये है कि अगर आप वीडियोस भी शूट करते हो तो आप वीडियोस YouTube पे डाल सकते हो, है ना। तो आपको ये समझना है कि आप जो चीज़ें कर रहे हो वो कौन से प्लेटफॉर्म के लिए बेस्ट है। जो प्लेटफॉर्म आपके काम का है ही नहीं, वहाँ पे मेहनत करके आप टाइम पास कर रहे हो और मतलब बिगर का टाइम वेस्ट ही हो रहा है सब कुछ। मतलब अगर आप सोचो कि मुझे फ्लिपकार्ट पे जाना है तो कुछ सामान बेच रहे हो कि नहीं बेच रहे हो, मतलब कुछ नहीं बेच रहे हो ना। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी एक ऐसी दुकान है जहाँ पे फूड डिलीवरी ऐप्स है, मतलब ये जो फूड डिलीवरी करते हो, मतलब खाना बनाते हो आप, ठीक है, कोई रेस्टोरेंट है आपका, तो आप क्या Youtube पे आओगे? नहीं, आप कहाँ पर आओगे? जोमेटो पे आओगे, स्विगी पे आओगे। ये लोग सब आपको बिजनेस दे पाएंगे, है ना। जोमेटो और स्विगी पे जाके आराम से आजकल लोग फूड ऑर्डर कर रहे हैं और फूड मिल जाता है, तो ऐसे आपका बिजनेस बढ़ेगा। कहने का ये है कि प्लेटफॉर्म्स हर जगह पे एक्टिव होना ज़रूरी नहीं है। दो या तीन प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं जहाँ पे photographers का काम है, जैसे कि Facebook, Instagram, YouTube. ये तीन जगह पे photographers एक्टिव हो सकते हैं। थोड़ा बहुत आप व्हाट्सएप पे भी मार्केटिंग कर सकते हो, क्योंकि व्हाट्सएप पे आपके दूसरे पुराने क्लाइंट्स भी रहेंगे जो वहाँ पे एक्टिव रहेंगे, तो आप उनके साथ कनेक्ट कर सकते हो व्हाट्सएप स्टेटस से वगैरह वगैरह। अभी जैसे ही आप डिसीजन ले लेते हो कि आपको ये सारे प्लेटफॉर्म्स पे एक्टिव होना है, ठीक है, तो इसके बाद होता है कि आपको उस पर रेगुलरली काम करना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी लोग ना पहला एक दिन एक फ़ोटो डालते हैं, ओके, फिर देखते हैं कितने लाइक्स आए, कुछ लाइक्स नहीं आएंगे। दूसरे दिन डालते हैं, लाइक्स नहीं आए, तीसरे दिन छोड़ करना ही नहीं है। अरे ऐसा थोड़ी ना होता है, तो आपको, आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। छः महीना, आठ महीना, कभी कभी तो एक साल तक लगातार काम करने से आपको पता चलेगा कि ऑडियंस को क्या पसंद आ रहा है। हो सकता है स्टार्टिंग में आपको लोग भाव दे, उसके बाद आपके घर वाले भी आपको भाव नहीं दे रहे हैं, पर आपको घर वालों का काम चाहिए क्या? आपको तो दुनिया का काम चाहिए, राइट? तो आपको उस पर कंसिस्टेंटली मेहनत करनी पड़ती है। वो प्लेटफॉर्म पे रोज़ कुछ ना कुछ डालना पड़ता है, हर वीक। जैसे मैं आज Youtube पे हूँ, ठीक है, अभी क्या मेरे दो चार लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे थोड़ा हो गया ना, ऐसा नहीं होता। हर वीक कुछ ना कुछ मुझे डालना पड़ता है, कभी कभी वीक में दो बार डालना पड़ता है। तो कहने का ये है कि ये जो कंसिस्टेंसी है कि भाई बारी बारी मैं आपके सामने आ रही हूँ, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के बाद का ये प्रोसेस है कि आपको जो है एक ऐसे बंदे को रखना पड़ेगा जो आपका उस चीज़ को हैंडल कर सके। देखिए, आप मेहनत कर रहे हो, सही है, पर अगर आपकी छोटी कंपनी है तो बात अलग है। अगर थोड़ी सी भी बड़ी कंपनी है और आप बहुत ही प्रोफेशनली उस काम को लेना चाहते हो तो आपको ऐसे बंदे को हायर करना पड़ेगा जो कॉन्स्टेंटली रेगुलरली उसके ऊपर काम कर सके। तो ये हो गई कंसिस्टेंसी। इसके बाद आता है कि आप क्या डाल रहे हो। जो देखो, एक चीज़ आप समझ के रखिए, Instagram, YouTube, Facebook, ये सारी जगह पे एक चीज़ बहुत कॉमन है। पहली है कि आपको सामने वालों को इन्फॉर्मेशन देनी है, उनको एजुकेट करना है या एंटरटेन करना है। दो चीज़ें हैं, या तो आप सामने वालों को एजुकेट कर सकते हो, जैसे आज आप इस वीडियो को देख रहे हो और आप एजुकेट हो रहे हो। हमारी चैनल का नाम ही है photography educators, हम आपको एजुकेट करते हैं। मैं यहाँ पे डांस कर रही हूँ क्या? आपको नचनिया दिख रहा है यहाँ पे कुछ? आपको हंसी आ रहा है मुझे देख के? नहीं, राइट? आप सीख रहे हो मेरे पास से। सो ये होता है एजुकेशन। पर डांस की चैनल्स भी है, एक्टिंग की चैनल्स भी है, जोक्स की, वो स्टैंड अप कॉमेडी की भी चैनल्स होती है, वो आपको एंटरटेन करते हैं। YouTube वीडियोस होते हैं जहाँ पे वो पूरा का पूरा पिक्चर बनाते हैं, वो आपको एंटरटेन कर रहे हैं। So there is something called education and there is something called entertainment. तो ये होना चाहिए कि आप सामने वालों को क्या दे रहे हो। एजुकेशन, एंटरटेनमेंट, ये दो फैक्टर्स तो है ही। अभी ये दो फैक्टर्स में से जो भी आपका है, जैसे कि अगर आप एक weddingphotographer हो, आप ऐसे वेडिंग वीडियोस बना रहे हो, इतने स्टोरी टेलिंग अच्छे वीडियोस बना रहे हो जो सामने वाले को एंटरटेन करती है, ठीक है। अगर आप एक फोटोग्राफी एजुकेशन सिखाते हो या फोटोग्राफी के बारे में सिखाते हो तो आप मतलब एजुकेट कर रहे हो, तो इसके वजह से आप सामने वाले को ना एंगेज करते हो। जैसे अभी तक आप अगर ये वीडियो देख रहे हो मतलब आप एंगेज्ड हो। एंगेज्ड मतलब इतने टाइम तक आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो, आप एंगेज हो गए हो, आप एंगेज कर रहे हो ये पूरे के पूरे वीडियो के साथ। वो एंटरटेनमेंट के रूप से या एजुकेशन के रूप से आप जो है एंगेज हो रहे हो। तो सबसे पहली चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो भी आप पोस्ट क्रिएट करते हो, फोटोज़ क्रिएट करते हो, वीडियोस क्रिएट करते हो, ये बहुत ही अच्छे, यूनिक, मतलब शानदार होने चाहिए। ऐसा होना चाहिए कि सामने वाला दो घड़ी उस फोटो को देखे, दो घड़ी उस वीडियो को देखे, समझे कि आप क्या कहना चाहते हो। अगर आपकी वो जो क्वालिटी है, जो वीडियो प्रोडक्शन है, जो फोटोग्राफी है, जो इतनी अच्छी हो, तब जाके आपका नाम होगा। प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे photographers आज Instagram पे है, तो हम सब सोचते हैं कि मैं ऐसा तो कैसा फ़ोटो खींचूं जो दूसरे उसरे उस photographer से मेरा फ़ोटो ज़्यादा अच्छा होगा। ऐसे ना एक कंपटीशन लग चुकी है। तो ये सारे फैक्टर्स आपको समझने हैं। देखो कंपटीशन कम नहीं होने वाली है, कंपटीशन तो हाई ही होगी, पर कहने का ये है कि आप क्या नया लेके आ रहे हो। वही फ़ोटोज़ खींच रहे हो जो दूसरे खींच रहे हो, उनको देख के खींच रहे हो, तो वो तो आपसे वैसे भी आगे चले गए हैं। आपको कुछ नया, कुछ यूनिक, कुछ अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ बाहर आना पड़ेगा। शादी तो शादियां होती है, पर उस शादी में आप कैसा एंगल लेते हो या कैसा कलर करेक्शन करते हो, यहाँ तक कि आप कैसे अपना Instagram का फीड तैयार करते हो। कोई कोई लोग सिर्फ ब्लैक एंड वाइट फीड तैयार करते हैं, कभी-कभी कोई लोग ऐसे फ़ोटोज़ को सेट करते हैं कि मतलब उसका Instagram पेज देखने को भी मज़ा आता है। तो आप कैसा डिस्प्ले प्रेजेंटेशन करते हो, या आप ऐसे कैसा यूनिक फ़ोटोज़ या अच्छे अलग कुछ स्टोरी टेलिंग हटके वीडियोज़ क्रिएट करते हो जो सामने वालों को एंटरटेन कर सके, उसको मज़ा आता हो वो देखते देखते, तब जाके ना आप में वो बात दिखेगी यार ये जो पेज है ना ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। नहीं तो आप वही बन जाओगे जो दूसरे बनते हैं, है ना। मतलब वही, मतलब तुम वही हो जो ये दूसरा photographer है, तुम्हारे में कुछ यूनिक नहीं है। अगर आपको कुछ यूनिक करना है तो आपको करना पड़ेगा। अगर आप कुछ नए होगे, कुछ हटके होगे, लोगों को पसंद आओगे, तो ऑटोमेटिकली आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे, आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे।
मैं जब इस पेज पे आई थी, मेरे पास टेक्निकल नॉलेज फोटोग्राफी का है। फोटोग्राफी में इतने साल से, वेडिंग फोटोग्राफी में इतने सालों से मैं इसमें हूँ कि मैं बहुत कुछ इसके बारे में बोल सकती हूँ। तो ये मेरा एक था कि दूसरा कोई इस पर ज़्यादा था नहीं, तो मैंने सोचा मैं इस पर वीडियोस बना के आपके सामने लेके आऊँ। तो आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स आए, बहुत सारे फॉलोअर्स आए। क्यों आए? क्योंकि मेरा एक इंटेंशन था कि मेरे पास ये आर्ट है, मेरे पास ये एक चीज़ है जो मैं दूसरों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, एजुकेट करना चाहती हूँ, राइट। ऐसे ही आपके माइंड में भी कुछ ऐसा होना चाहिए और फिर उस पर डटे रहना है। ऐसा नहीं कि दो वीडियो बनाएंगे अभी छोड़ना, इतना मज़ा नहीं आ रहा है, उसका मेरे से अच्छा है, उसका मेरे से अच्छा है। देखो दुनिया में आपसे अच्छा तो कोई ना कोई होगा ही। आप Instagram खोलो, दस हज़ार photographer नहीं दस लाख photographer आपको मिल जाएंगे। अभी क्या सबके साथ कंपैरिजन और कंपटीशन में लगोगे क्या? दूसरों का काम देख के सीखना होता है, उनके साथ कंपैरिजन करके झलना नहीं होता है। आपको बस दूसरों का देखो, समझो उनमें क्या अच्छा है, खूबी क्या है, आपकी क्या खूबी है वो समझो, सबको मिक्स करके आप जो है वीडियोस क्रिएट करो, फोटोज़ क्रिएट करो, ठीक है, फोटोग्राफी करो। ऐसे करके ना आपका Instagram और YouTube, Facebook गेम अपने आप अच्छा हो जाएगा। ये हो गया कि आपने अच्छा प्रोडक्ट बनाया, अच्छा काम किया, प्लेटफॉर्म सिलेक्ट किया, आप रोज़ रोज़ कर रहे हो, पर फिर भी आपको चाहिए उतना ग्रोथ नहीं मिलता है। पता है क्यों? क्योंकि आपका प्रोडक्ट अच्छा है, आपने प्लेटफॉर्म सही सिलेक्ट किया है, आप मेहनत भी बहुत कर रहे हो, पर ना बात क्या है पता है कि आपको ना वो चीज़ यूज़ करने को सही से नहीं आती है। मैं आपको अगर मेरी बात बताऊं तो मैंने डिजिटल मीडिया मार्केटिंग का पूरा कोर्स किया है। मैंने जो है छः आठ महीने इस चीज़ को पढ़ाई की है कि भाई YouTube कैसे चलता है, उसमें कैसी फंक्शनिंग होती है, Instagram कैसे चलता है, उसमें कैसी फ़ोटोज़ चलती है, ये सारी चीज़ें का मैंने एक्चुअली पढ़ाई की है। तो कहने का यह है कि ज़रूरी नहीं कि आप पढ़ाई करने बैठ जाओ। आजकल तो YouTube पे ही ऐसे लोग हैं जो आपको Instagram को कैसे चलाना है, YouTube को कैसे चलाना है, उसके बारे में एजुकेशन देते हैं। पर थोड़ी बहुत बेसिक ऑनलाइन कोर्सेज भी आजकल होती है, बेसिक कोर्सेज आप कर लो और उसके बाद ये सारे यूट्यूबर्स, इंस्टाग्राम्स के जो हैक्स है, ट्रिक्स है, उसको फॉलो करो, उनके पास से सीखो, समझो, दूसरों से पूछो। बहुत सारे मेरे फोटोग्राफी फ्रेंड्स हैं या जो डिजिटल मीडिया वाले के फ्रेंड्स हैं, मैं उनको कॉल करती थी, उनको मिलने जाती थी कि आप मुझे प्लीज़ समझाओ कि ये चलता कैसे है। कहने का ये है कि चलना भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर मुझे आज इस वीडियो में समझाना हो तो पहले होता है कि आप कैसा पोस्ट करते हो, कौन से कैसे वीडियोज़, कैसे फ़ोटोज़ डालते हो, कौन से टाइम पे डालते हो। रात को दो बजे डालोगे तो तुम्हारी मैया भी नहीं देखेंगी, वैसे आपको दोपहर को दो बजे भी नहीं डालना होता। ये देखना होता है कि कितने बजे आपके जो फॉलोअर्स हैं वो एक्टिव हो गए। ये सारे इंसाइट्स आपको Instagram, YouTube वाले सामने से देते हैं कि ये टाइम पे ना आपके फॉलोअर्स एक्टिव होते हैं, मतलब फ़ोन पे ज़्यादा बिजी होते हैं, आ जाएगी आपके वीडियो देखने के लिए, तो आप उस टाइम पे अपलोड करो तो लोगों को, लोग ज़्यादा देखेंगे उसे।
आप कैसा, जैसे कि आज अगर आप ये YouTube वीडियो देख भी रहे हो तो वो जो जो थंबनेल था, जो टाइटल था, वो इतना अच्छा था कि आपको मन हो गया देखने के लिए, तो आपने उस पर क्लिक कर दिया। तो वो थंबनेल कैसा है, वो टाइटल कैसे आप लिख रहे हो, आप जो फ़ोटो Instagram पे अपलोड कर रहे हो उसके नीचे आप क्या लिख रहे हो, क्या कैप्शन डाल रहे हो, आप कौन से हैशटैग्स और टैग्स डालते हो। हैशटैग्स मतलब ऐसा ऐसे नहीं करना होता है, पर अगर आप हैशटैग्स भी डाल रहे हो तो आपके उस फोटो के हिसाब से कितना कनेक्शन है। मैंने ऐसे photographers भी देखे हैं जो कलरफुल फोटो डालते हैं और नीचे लिखते हैं hashtag black and white photography, तो ये तो उसके साथ कोई कनेक्शन ही नहीं रखता है ना। तो आपको ऐसे हैशटैग्स डालने हैं जो उस फोटो के लिए कनेक्टेड हो और ऐसे आप हैशटैग्स डाल रहे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, अभी ये तो मैंने चार पांच चीज़ बताई है, पर ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको कॉन्स्टेंटली सीखनी पड़ेगी। आपको पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म शांति से समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, ठीक है। ये सीखने के बाद, उस पर कंटिन्यूसली मेहनत करने के बाद निराश नहीं होना। दो महीना, चार महीना, लगभग एक साल तक शायद कुछ ना हो, मेरे साथ भी ऐसा हुआ है, कुछ नहीं हुआ और फिर अचानक से बूम होता है, कहीं ना कहीं से आपके फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं, कोई पोस्ट या कोई वीडियो ऐसी होती है जो वायरल चली जाती है, या कहीं ना कहीं वो धीरे धीरे भी होता है। ऐसा नहीं है कि आपका बूम हो जाएगा, ऐसा भी होता है कि वो कंसिस्टेंटली धीरे धीरे ऊपर आ रहे हो, पर देखो आपको बेनिफिट तो होगा ही होगा। देखो आज अगर आपको ONLINE Marketing अभी अभी शुरू कर रहे हो पर ऑफलाइन मार्केटिंग में आपको दो चार काम आ रहे हैं ना, तो वो ऑफलाइन वाले जो आपका काम ऑनलाइन देखेंगे तो आपका जो प्रभाव होगा वो उन पे ज़्यादा पड़ेगा, वो समझेंगे कि भाई इनकी वैल्यूएशन बहुत ही अच्छी है। ये सारी चीज़ों को पकड़ने के बाद आप पे वो लोग ट्रस्ट कर पाएंगे, विश्वास कर पाएंगे कि देखो ये लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से Instagram, YouTube, Facebook ये सारी जगह पे मैं इनके फ़ोटोज़ देखती रहती हूँ और फिर आपको काम देंगे। मेरे साथ ऐसा भी होता है कि मैं Instagram और Facebook पे फ़ोटो अपलोड करती हूँ और सालों पहले, मतलब दस साल पहले जिसको मैंने मैंने जिनका काम किया था वो मुझे Facebook पर देखते हैं और फिर बोलते हैं अरे पता है दस साल पहले मेरे घर पे तुमने शादी का काम किया था, हम दोनों Facebook फ्रेंड बन गए थे और मैंने तुम्हारा फ़ोटो देखा, अभी मेरी बहन की शादी है। ऐसा भी होता है, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है कि कंटिन्यूसली इस पर मेहनत करनी है, निराश नहीं होना। आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट नहीं वन थाउजेंड परसेंट इसके बहुत सारे बेनिफिट्स आएंगे। बहुत ही ब्रॉड माइंड रखना है, मैं क्यों फ़ोटो अपलोड करूं, मैं ये वाले क्यों करूं, मैं यही फ़ोटो अपलोड करूंगा, मैं वो वाला नहीं करूंगा, अरे ये ना ऐसा ऐसा नहीं करना होता है। ये बच्चा बचपना नहीं होता है यहाँ पे। आपको ना Instagram, YouTube, Facebook तभी ऊपर लेके आएंगे जब आप में कुछ टैलेंट होगा, आप में कुछ बात होगी। पहले तो आप में वो एक टैलेंट और जो बात है वो आपको समझनी है, पकड़नी है, ये समझना है कि मार्केट में इसका क्या कनेक्शन है, उस हिसाब से आपको Instagram, Facebook ये सारी चीज़ों पे आपका जो है प्रमोशन खुद से करना है। अगर Instagram आपको या कोई आपको ऊपर नहीं लेके आता है तो आप एडवर्टाइजमेंट्स भी कर सकते हो। आप ये सारी जो Facebook एड्स, Instagram एड्स है उसके बारे में डिटेल में सीख सकते हो। सीख समझ के आप उसमें भी अपना और प्रमोशन कर सकते हो। कहने का ये है, ये सारे एक सिस्टम होता है, ये सिस्टम को समझिए, Online Marketing कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लिखिए। Thank you so much everyone, see you soon.